जिस व्यक्ति को आप देख घू04 गांदी नहीं एक से मठ है रान मत वं कि तरही आप यातरा को दिखाते ही नहीं हो कैा आपको कहा गया है कि भही यात्रा को दिखाओ मत और फर आफ प्रेस कोंड़र्ज में आते हो के तो यह चलो एक डिक। एक श्रिक्शन महरते हैं कि अग्ला सवाल आएगा पीम कौन होगा देख लेना अब भाई आप या पीम वाला पूछे राहूल गांदी आपके दिमाग में मैंने मार दिया उसको वो ही नि मेरे माइन में ही नि गया हो गया शुरू होने से पहले के राहूल गांदी और करनाल तक पहुंचे इसमें कितना अंतर आया है आपके अनुभौ में और व्यक्तित व्या यह तो आपका डिसेजन है ये तो आप लोग जज, जूरी और एक्सेकूशनर हो तो ये तो आपको डिसाइड करना पड़ेगा राहूल गांदी क्या है, कौन है क्या नहीं है क्या बदलाव आया, क्या बदलाव नहीं आया उसमें थोड़ी सी सच्चाईय आप बोल सकें तो अच्छी बात होगी और नहीं बोल सकें तो वो भी ठीक है पंजाब केस्ट्री से मनोज राना सर नमस्कर मैं ये जानना चाहता हूँ पूरी ज़ग से हर्याने की जनता भी जानना चाहते है कि आगामे विधान सब्स चुनाओं में सियम का चेहरा कौन रहेंगे कांगर्स की तरफ से क्योंकि भाजपा का तो उन्होंने क्लियर करक्ष है लग देखिए मैंने प्रेस कांफरेंस में तीन चार बार कहा है कि हमारा लक्ष यात्रा का है और आप लोग डैवर्ट करने की कोशिश करते हो पता नहीं आप यात्रा को दिखाते ही नहीं हो आपको कहा गया है कि भाई यात्रा को दिखाओ मत सोशल मीडिया में मतलब बवाल मचा हुआ है तुफाना है हुआ है मगर नैशनल मीडिया में कुछ नहीं दिखाए जाता और पिर आप प्रेस कॉंफरेंस में आते हो कहते हो वहीं चलो एक डिक्स्रेक्शन मारते हैं CM कौन होगा PM कौन होगा अगला सवाल आएगा PM कौन होगा देख लेना आएगा पक्ता आएगा कि डिस्ट्रेक करना हो या CM कौन होगा PM कौन होगा फिर उसके बाद आएगा सवाल opposition unity नहीं है वो भी आएगा तो आप करिये जो आपको करना है मुझे भी करना है काम थैंक यू अमर उजला से सेवा सिंग अब भया PM वाला पूछे आपके वो तीन है आपके हट प्रेस कौन फिर आएग आते हैं CM कौन PM कौन जी मेरा डर है कि मैं पांच ग्रेव में इसको फटम नहीं पांगा राहुल जी नवश्कार जैराम जी दन्यवाद आपका सवाल पूछने का मोका देने के लिए राहुल जी चम ने देखा है जब यह यात्रा चल रही है आपकी टी-शर्ट बहुत चर्चाओं पर हैं और खास्तोर से मुझे आप लोग मने डाट भी पढ़वा दी और ये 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 डाट पढ़वा दी आपने मुझे टी-शर्ट टी-शर्ट करके मामा ने डाट मार दी मुझे कि तुम कैसे घूम रहे हो राहुल जी सवाल मेरा ये है कि यात्रा जो है राहुल गांदी की इमेज बदलने में कितनी काम्याब रही है चाचाई ये भी है राहूल गांदी की बेजबद्ली है आप इसे एक बड़ी उपलब्दी व्यक्तिकत तोर पर देखते हैं और दूसरा सवाल इसे से जोड़ा है नहीं एक ही सवाल प्लीज प्रदीप एक ही सवाल प्लीज प्लीज मुझे रोकना पड़ेगा आपको प्लीज एक ही सवाल राहूल गांदी आपके दिमाग में है मैंने मार दिया उसको वो ही नहीं मेरे माइन में ही नहीं गया हो गया जिस व्यक्ति को आप देख रहे हो तो राहूल गांदी नहीं है वो आपको दिख रहा है बात नहीं समझे आप हिंदु धर्म को पढ़ो थोड़ा शिव जी को पढ़ो समझ आ जाएगी बात ऐसे मत हैरान मत हो हैरान मत हो राहूल गांदी आपके दिमाग में है मेरे दिमाग में है ही नहीं राहूल गांदी बीजेपी के दिमाग में है मेरे दिमाग में है ही नहीं इतना मतलब है है हरान क्यों लग रहे है आप शुक्रिया शुक्रिया प्रदी इमेज का मुझे कुछ लेना देना नहीं है इमेज में कुछ इंटरेस नहीं है जो इमेज आप रखना चाहते हो रख दो अच्छी रखनी है रख दो, खराब रखनी है रख दो वो आपका है, मेरा नहीं है, कोई फरक नहीं पढ़ता मुझे मुझे अपना काम करना है जन्टा टीवी से स्पर्श शर्मा हैना क्यों लग रहा आपने कहा कि अब लड़ाई तपस्या की है राजनितिक नहीं, तो क्या आप तपस्वी हो गए है नहीं मैं तपस्वी था, आप भी तपस्वी हैं ये देश तपस्वियों का देश है जैसे लोगों ने कहा कि देखो राहूल गांदी कितने किलोमेटर चल गया लोग ये क्यों नहीं कहते हैं कि देखो किसान कितने किलोमेटर चलता है हिंदुस्तान का कोई भी किसान नहीं है जो मुझसे जादा नहीं चला है एक नहीं है हिंदुस्तान का ऐसा एक मजदूर नहीं मिलेगा आपको जो मुझसे कम चला है हम यह क्यों नहीं कहते हैं देखो देखो मजदूर कितने किलोमेटर चला है क्योंकि हम तपस्या की रिस्पेक्ट नहीं करते हैं मैं करता हूँ तो यह चेंज लना है और यह देश तपस्वियों का है यह देश पुजारियों का नहीं है reality इस देश की यह है और अगर जैसे मैंने कहा इस देश को super power बनना है जो आप कहते रहते हो तो तपस्वी की respect करनी पड़ेगी उत पादप की respect करनी पड़ेगी उससे गले मिलना पड़ेगा बैंक के दरवाजे उसके लिए पड़ेगे उसकी protection करनी पड़ेगी सच्चे खबर से सच्चे सिंग सब पीछले काफी समय से हम लोग देख रहे हैं कि जो कॉंग्रेस पहले defense mode में रहती थी अब है टेंकिक mode में हर जगह पर जवाब दिया जा रहा है आपके टीम ये अच्छा काम करी है पर मैं हरियाना के संदरब में आपसे एक सवाल करना चाहता हूँ और वो सेंटर से ही सवाल रहता है अभी पीछे राजय सबागा चुनाओ था जमाकन जी ने चुनाओ लड़ा था उस तमय में एक क्रोस वोटिंग हुई थी कोंग्रेस के पास वोट पूरे थे उसके बावजूद कोंग्रेस अपना राजय सबागा सदस से नहीं बेज पाई थी उस पे ना अस तक कोई जांच की बात आई है और ना अभी तक उस पे कोई कारवाई जैसी बात है सर आप से मैं यह जाना चाहता हूँ क्या इस परकार के मुद्धों पर भी जिस परकार से देखिए सोसल मीडिया की बात करें सोसल फेस बनाने की बात करें कोंग्रेस का जवर्दस फेस होता जा रहा है क्या ऐसे मुद्धों पर भी पार्टी में चर्चा होती है distraction attempt number two देखिए यह organizational मामला है यहाँ पे PCC President बैटे हैं खारगे जी President है यह आप उनसे पूछे इनसे पूछे मेरा लक्ष क्लियर है जो देश की आवाज है उसको सामने लाने का अच्छा attempt था, मैं कहूं कि उससे अच्छा था ज्यादा sophisticated था मगर मैं distract नहीं होगा यह जो यात्रा है जो हिंदुस्तान की आवाज को दबाया जा रहा है और जो हिंदुस्तान में डर फैलाया जा रहा है हिंदुस्तान को जो बाटा जा रहा है एक जात को दूसरी जात से एक धर्म को दूसरी धर्म से चो लड़ाया जा रहा है उसके खिलाफ ये यात्रा है इस यात्रा का एक और लक्ष है और वो मेरा पर्सनल लक्ष है और जो हमारे साथ लोग चल रहे हैं वो उनका भी लक्ष है वो है कि हम इस यात्रा को तपस्या जैसे देख रहे हैं हम अपने देश से प्यार करते हैं देश की जनता से प्यार करते हैं किसानों से गरीब लोगों से प्यार करते हैं और उनके साथ हम चलना चाते हैं तो यात्रा का लक्ष पर्सनल है यात्रा का लक्ष देश की जनता को देश की सची अवाज सुनाने का है अब देखिए उससे राजनेतिक फाइदा हो, नुकसान हो, उसके बारे में मैं नहीं कह सकता हूँ मगर यात्रा का लक्ष, अवेरनस का है और जो में तीन बाते हैं, जो हम सब जगे कहते हैं भारत चुड़ो, डर के खिलाफ खड़े हो, नफरत मत करो, ये एक पुद्धा है दूसरा मुद्धा जो हिंदुस्तान में एकनोमिक इनिकॉलिटी हो रही है जो सारा का सारा धन, मीडिया, दूसरे इंस्टिटूशन्स, दो, तीन, चार लोगों के हाथ में हैं, इसके खिलाफ और उसके जो नतीजे हैं, भैंकर जो अनिम्प्लॉइमंट हो रहा है, टेजी से जो महंगाई बढ़ रही है, उसके खिलाफ ये याक्रा है और लोगों को ये मालूम है, कि हिंदुस्तान में बेरोजगारी बढ़ रही है, तो उसका कारण है कि पूरा का पूरा धन, तीन, चार, पांच लोगों के हाथ में है, सब को मालूम है लोगों को ये भी मालूम है कि वो जो धन का concentration हो रहा है पूरा का पूरा पूरी आर्थिक शक्ति जो तीन चार लोग को यहाथ में जा रही है उसका नतीजा बेरोजगारी है उसका नतीजा महेंगाई है लोगों connection मालूम है तो हम ये बात रखना चाहते है और बहुत successfully ये बात यात्रा ने रखी है इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ कि जहां भी हम जा रहे है यात्रा improve हो रही है तो अब ये हमारा लक्ष था देरिक जागरंट से अश्री शर्माप प्रीस नहीं बताता हूँ देखिए जब अरजुन मचली की आँख में तीर मार रहा था तो उसने आपसे कहा उसने कहा कि आँख में तीर मारने के बाद मैं क्या करूँगा कहा था गया नहीं कहा था न उस कहानी का मतलब है वो घिता में भी है तुम काम करो जो होना है होगा ध्यान काम पे रखो तो वो ही थिंकिंग है यात्रा के भी आपका सवाल अच्छा है यात्रा के बाद एक और काम होगा उसके बाद शायर एक और काम होगा फिर आपको जवाब मिल जाएगा